मुश्टाश टाटू जोनर आज का जो एपिसोड है आज स्पेशली मावरी टाटू के ऊपर आज़ा है सबको पता है जब पोलिनिशिया टाटू क्या होता है तामा को टाटू तो आज मावरी टाटू के ऊपर थोड़ा सा हम जब स्टार्ट कर रहे हैं एपिसोड खुलके बता देदे अच्छा लगे आप लोगों के लिए क्योंकि बहुत सब्सक्राइब नहीं पता मावरी तो इस टॉपिक के ऊपर हम तो आसा अच्छे से एक्स्प्लेइन कर रहा हूं आप लोगों के लिए स्पेशिली सो स्टार्ट करते हैं इस हैं इस टॉपिक के लिए अच्छा लाट लें कर दो कर दो हम स्टार्ट करते हैं यह स्टार्ट हुआ नूजीलेंड से जो स्टार्ट हुआ है वहां से जो remake वां के करिक मत्यू होते हैं हमारे इंसान जो कस्ट बनाते तो वहां के काष्ट लोग 있어서 टाटू अची इस疫情 कोई लोग टामा को टामा को यह टाटू बहुत जदा फेमस है एक अलग ट्रेडिशनल बहुत सकते हैं मैं उस चीज़ को बूलूँगा कि वहां के लोग कि लोग या कोई अपने फैमिली का कोई सदस्य आप ऐस पे टाटू बनाते थे अज़ फुल लाइन वर्ग और वहां से जो ट्रेडिश्नल स्टाट वा तो अलग अलग स्टेट वाइस टाट वा तो न्यूजिलेंड से जितने भी वहाँ के शहर है तो अलग-अलग कास्ट में अलग-अलग शहर में वहाँ पे अलग-अलग तरीके से टाटू की बोडी जो बोडी आर्ट होता है तो वहाँ से स्टार्ट हुआ कोई लोग फेस पे टाटू बनाते थे से कोई लोग बॉड़ी सूट करती ते तो जपान में भी एक मॉड़न आर्ट स्टार्ट हुआ वहां से राइट तो वहां के लोग भी बनाते हैं और अचकल पुरे वर्ड वाइल यह मॉड़न तरीके से फैल रहा है कि इसका एक हर एलिमेंट हर एक एलिमेंट जो होता है मिनिंफुल होता है जहां कई अब डिको के डिको को डिकेट करत controll setup कोई इलिमेंट के julio उसको डिकेट करता है तो हर कष चतंब छावक्हर ने आर्वमेंट fundable 356 हर कास के साब से अलग-अलग मिनिंग होता है इस इस सहरी सिबेंश ही हर एलिमेंट के भी मेंजा 3 जोड के एक डिजाइन बनती थी एंड उसको एक अलग काश में जो कास्ट है उसकी अलग-अलग काश में कोई बॉड़ी सुट करता था अलग काश में मैं बूलगा कि कोई सिर्फ सिर्फ फेस पे यहां से यहां से आप देखूंगे बैगरांड में भी चल रहा है राइट बै कोई फुल बॉड़ी सुट है कि जिसको भी इंट्रेस्ट है आज डीपली इंट्रेस्ट है असा माओरी टाटू में तो मैं यहीं बूलूँगा कि यार गाइस करना चाहिए आप लोगों को क्योंकि माओरी आर्ट जो है वो बहुत ही यूनिक है और दान बॉडन है अनि यह इसलिए बोरोगे आजकल के लोगों के लिए वो बॉडन आर्ट जैसा हो जल्दी ग्रोथ हो रहा है और ट्रेडिशनल यह कि यह लिजेंडरी आर्ट है ओल्ड स्कूल आर्ट बोल सकता हमें क्योंकि यह पूराने जमानों से स्टार्ट हुआ है उस टाइम पर टाट्टू य इसने बढ़ावा दिया है यह सब कुछ आठ अजव ओल्ड स्कूल की तरफ से हमें मौडन की तरफ आ चुका है तो इससे बहुत कुछ फरक पड़ता है हमारे इंडरिश्टिक के बारे में बोलूगा तो बहुत मतलब आजकल एक आठ अलग लेवल पर लेके आ चुका है इस इसको बहुत अज़ाए उस टाइम पर बांबू निडल सोते थे राइट उसमें बहुत सारे नारही का चाट जाजली काजली बोलते है उसको एक बीट आता है तो उसके बाद जो पॉट रहता है मतका मतके के नीचे वाला काजली होता है जला हुआ इसको कलर बनाते थे अलगला पत्तर होते है वह काला पत्तर को चुरा करके अंदर उसमें अंदर वह सरे पिग्मेंट्स वगरा डालके उसको अच्छे से नाच्रल कलर बनाके उसके ऊपर टाटू करते है किसी बॉड़ी के उपर रैट सो यह बहुत प्रेडिशनल चीज है जो आज मॉडल लाइव में आ चुकी है और केमिकल की केमिकल तरफ बढ़ चुकी है इंग वगरा उसके बाद मशीन वगरा में बूलूगा कि तो आसा मॉडल हो चुका है इलेक्ट्रोनिक बढ़ गए है और पिग्मेंट वह नहीं रहे अलग लेवल की पिग्मेंट आ चुके है आज की जमाने जैसे 21 सेंच्वरी रैट सो आप सोच सकते हो सो मज़ा था यार मैंने बहुत इसके उपर बहुत स्टडी किया है इसका जो ग्रामा रहे है इसमें एलेमेंट्स आपको प्रॉपर लेने को कि आदे लोग क्या करते है कि ऑनलाइन देख जाया और स्टार्ट करते है वैसा ही होता है बहुत है मिनिंगफूल है यार फैमिली में रिफरन्स है तामा को में आफ में आफ फूलल बॉडी कर सकते है राइट और उसके बाद उसमें ज्जादा होती है मतलब प्लस मावरी- DRÁ 그다음 ॉट तामा को पॉलोणिश्या से यहाई और पॉलोणिश्या के बात माओरी आया क्या चूबधा सा मॉडर्ण आट हो चुका है इसलिए माओरी पड़ा हुचक यह सब पर तामा को और माओरी सेम तु सेम हैं शुची बोलो तो तो क्योंकि उसमें लाइन वक करनी आज़ इसके माउरी को उपर तो मैं यही बूलोगा कि यार गो है तच्छी बहुरा बहुत यूनिक है उसमें एलेमेंट्स आपको बहुत खतरनाक मिलेंगे राइट बहुत मज़ा आता है ऐसे टाटू में मतलब देखो गे तो बहुत क्रिजी फिल होता है अलग लेवल म माउरी टाटू आर्ट्स की यान दैन उसकी हिस्ट्री की विकीपीडिया है वगर आप जेख सकते हो यार बहुत सारी चीजे है उसमें आप उसको थोड़े से डीपली सर्च करेंगे तो आप लोगों को अपनी हिस्ट्री जाननी चाहिए और मजा आए जो बेसिक होता है वो बेसिक है यह इससी आप सिखोगे क्योंकि इसमें लाइन वर्क का कॉलीडी जो होते है शापनेज श्रेटनेज गावनेज ये बहुत कुछ सिखाता है और बहुत कुछ टड़ी देता अ आपको elements के बोलते ना मतलअ कि मतलब आपको जो elements है वो unique तरी से सब्वालग लांग्वेज़ बोल सकता हूं मैं एक अलग language है जो एक पूरा पीस में दीता है सब कुछ बताता है आपको कि इसमें इसमें वार्यкоर दियेडीड है इसमें यह कंट्री को रिलेटेड है इसमें यह आपके जो भी मतलब हर चीज को मतलब डेडिकेट करता है ऐसा चोटी से स्क्रीप्ट बोलते ना वैसा स्क्रीप्ट है तो बहुत कुछ सेखने जैसा हैं तो इसको पर स्टडी करो गईस क्योंकि वारा टाट्व आर्टिस आपको यह स् फोकस करने अपने आपको तो पूरानी हिस्ट्री पे जादा फोकस करो modern हिस्ट्री तो आप साइड बाई साइड देखते रहते हो रैइं तो फर्स्ट पूराने हिस्ट्री पे फोकस करो और वहां से स्टार्ट करो बोलते हैं कि जीरो से स्टार्ट करो ओल्ड इस गोल्ड त देन मजा आएगा यार सची वो रब बहुत प्रावड फील होगा and then best of luck your future यार यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक तो करना यार यहां का जो लाइक बटन दबाओ and then comment box पर comment करो कि यह वीडियो कैसा लगा and then next tutorial कौन से topic पर होना चाहिए बताना है and then बहुत सरे ऐसे जिनोंने Instagram follow नहीं किया है तो प्लीज यहां पर जो दिया है मैंने Instagram का ID वहां पर जाके follow करो वहां पर जो भी वीडियो आता है मेरा YouTube पर फर्स्ट में वहां पर अप्लोड करता हूं कि कल कब वीडियो आने वाला है कब वीडियो क्या प्रोसिस में चल रहा है उस सब कुछ सो मात जिनोंने share करना है तो प्लीज शेयर करो कि आपकी जितने भी आर्टीश आपकी जितने फिवरेट फ्रेंड्स हैं जो आपके दोसे जो टैटू आर्टीश जो आर्ट लवर्स है उन लोगों के लिए बहुत कुछ सिखने की जैसा है तो प्लीज उनके लिए भी आपने तो हमारे टाटू के चलते चलते जा रहे है बढ़ते बढ़ते जा रहे बहुत सकता हम तो ड्रॉइंग टूटरल भी मैं स्टार्ट करो है कि हमारे बिगिनर आर्टीश जुनियर आर्टीश इंडिया में बहुत कम ड्रॉइंग के इतना ज्यादा स्कील नहीं है नॉलेज न तो कितने जल सहमत है इस ड्रॉइंग टूटरल विट टाटू टूटरल के बारे में तो प्लीज मेंशन करो की की ड्रॉइंग टूटरल भी सब्स्टार्ट करो मतलब मंतली एक तूटरल होना चाहिए ड्रॉइंग के ओपर राइट सो जो भी सहमत रहेगा तो नीचे यूनीक है टाटू भी सर्च करोगे तो विकीपीडिया पुरा आता है वहाँ पी भी आप एक बार पढ़ोगे ना डिल कुलास आप बहुत अच्छी से मोटिवड हो जाओगे पुराने जम्माने में कैसा आर्ट होता था तो प्लीज फॉलो करो